हेलो दोस्तों, welcome to my channel में आप लोगों का स्वागत है। और अभी हम बनाने जा रहे हैं Chaumin. तो यहाँ हम पानी निकाल लिए हैं और पानी हम गर्म होने के लिए गैस पर रख दिए हैं और उसमें हम नमक भी डाल देंगे। जब पानी उबलने लगेगा तब उसमें हम Chaumin डालेंगे। तो यहाँ हम देखिए नमक डाल दिए हैं पानी में और पूरा हाई हाई फ्लेम पर रख दिए हैं ये पानी क्योंकि जल्दी गर्म हो जाए। और पानी जब मेरा उबलने लगे तब हम इसमें Chaumin डाल देंगे। तो Chaumin सटेगा नहीं तब ये Chaumin नहीं निकल रहा था तो इसे हम किसी तरह निकाल कर कढ़ाई में डाल दिए हैं। और इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, बस थोड़ा कच्चा रहेगा और आधा से अधिक पकेगा और थोड़ा कच्चा रहेगा, तब इसे हम भूजेंगे तो अच्छा से भुजाएगा। और देखिए यहाँ Chaumin मेरा डाले और थोड़ा देर के बाद हम इसे निकाल लेंगे। और Chaumin मेरा हो गया है तो ये हम लेके जा रहे हैं क्योंकि पानी तो बाहर में ही है तो यहाँ पानी से हम इसे अच्छा से धो लेंगे। क्योंकि गर्म पानी में छोड़ना नहीं चाहिए, इसे गर्म पानी से निकाल कर और ठंडा पानी से इसे धो कर रखना चाहिए। नहीं तो ये जो भी है पूरा पक जाएगा और एक साथ में सट जाएगा, इसीलिए इसको हम तुरंत ही धो लेंगे। तो जाली नहीं था मेरे पास तो हम छोलनी से ही निकाल रहे थे थाली में। और यहाँ देखिए हम सारा Chaumin निकाल दिए हैं। और ये थाली में जो है उसका सारा पानी हम हटा देंगे और तब हम घर में ले जाएँगे इसे। इसका पानी पूरा गार देंगे अच्छा से। और इसे हाथ से ऐसे ऐसे करें ताकि ये पूरा मतलब ई हो जाए, ठंडा हो जाए। तो घर में हम लेकर आ गए हैं और हल्का हाथ में मस्टर्ड ऑयल लगा कर और इसे हम अच्छे से थोड़ा तेल लगा देंगे क्योंकि तेल नहीं लगाएँगे तो ये सट जाएगा। तो इसे तेल लगाने के बाद पूरा अलग अलग हो गया था। तो उसे हम तेल लगा कर और रख दिए हैं और इधर आ गए हैं हम यहाँ वेजिटेबल जी, जो भी सब्ज़ी डालना था उसे हम काटेंगे अच्छे से। और जो भी सब्ज़ी काटिए लंबा लंबा काटिए क्योंकि देखने में भी अच्छा लगता है। तो यहाँ गाजर था, पत्ता गोभी है, टमाटर है, कैप्सिकम है और अदरक है, लहसुन है, मिर्ची है और कली प्याज, ये सब सब्ज़ी हम काट लिए थे छोटे छोटे भाग में। और यहाँ तेल पूरा गर्म होना चाहिए। तो कढ़ाई में हम तेल डाल दिए हैं, लेकिन इसे पूरा गर्म करेंगे ताकि मेरा Chaumin सटे नहीं। और पूरा फैला देंगे तेल को।
तो तेल गरम हो गया था तो सबसे पहले हम लहसुन डाल दिए हैं। और लहसुन डालने के बाद मिर्ची डाले थे तो मिर्ची बहुत उड़ रहा था गरम तेल में। और उसके बाद हम कैप्सिकम डाल देंगे। तो कैप्सिकम डाल देंगे और उसके एक सेकेंड, दो सेकेंड बाद हम सारा सब्ज़ी डाल देंगे और डालकर इसे हम अच्छे से चलाएँगे। और यहाँ कली प्याज हम अलग से जो काटे थे वो भी हम डाल दिए हैं। और घर में बहुत धुआँ धुआँ हो गया था तेल गरम होने के कारण तो हम आ गए हैं। फिर यहाँ सब्ज़ी को देखिए, मेरा सब्ज़ी मतलब पक गया है, हल्का कच्चा है और हल्का पका हुआ है तो उसी में हम Chaumin डाल देंगे क्योंकि Chaumin को भी हल्का भूजेंगे हम। तो ये Chaumin में हम डाल दिए हैं और मेरा Chaumin एकदम अलग अलग था, कोई भी Chaumin सटा नहीं था, बहुत अच्छा था। तो इसे हम अच्छे से चलाएँगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। और ये है चिल्ली सॉस। तो चिल्ली सॉस हम स्वाद के अनुसार ही डालेंगे और तब हम डालेंगे सोया सॉस। और अब हम नमक डाल देंगे। और नमक हम हाथ से ही देते हैं तो हाथ मतलब हाथ से ही हमको अंदाज़ मिलता है। तो यहाँ हम सब चीज़ डाल कर इसे चला देंगे। और अभी हमको याद आया कि इसमें काली मिर्च का जो गुड़ा होता है वो भी डालना है। तो ये देखिए हम वो डाल देंगे और डाल कर इसे हम दोनों हाथों से चलाएँगे। ये देखिए दोनों हाथ से चलाने से अच्छा से घुल मिल जाएगा। और ज़्यादा देर इसे नहीं पकाना है, बस एक मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। एक मिनट के बाद हम इसे उतार देंगे। और देखिए मेरा Chaumin बनकर तैयारी हो गया है और इसे सर्व करके दिखा रहे हैं आपको।